नमस्कार दोस्तों, तो आज बात करते हैं VU premium Android 4K TV की। ये देखो, ये आपके सामने है VU का प्रीमियम। VU एक कैलिफोर्निया की कंपनी है, चाइनीज़ नहीं है, ध्यान से सुन लो। तो भैया ये टीवी 55 इंच का है और बहुत बढ़िया है, 4K में है। मतलब आपके एच डी एस डी आते हैं, एच डी आते हैं, फिर एच डी एल ई डी आते हैं, अल्ट्रा एच डी आते हैं। ये 4K है, मतलब इससे ऊपर अभी साफ इंडिया में तो लॉन्च कम हुए हैं, बहुत बड़े वाले टीवी हैं, वो लाख दो लाख रुपए के आते हैं। ये गरीबों वाला टीवी है, तो ये बहुत बढ़िया टीवी है आपके लिए, ध्यान से सुनते रहना हमारी बातें। और बहुत बढ़िया टीवी है, इसका रिव्यू आज हम आपको देने जा रहे हैं। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है इसकी, पिछले 8-9 महीने से हम लोग इसको यूज़ कर रहे हैं। हमने इसमें कोई डिश कनेक्ट नहीं किया हुआ है, क्योंकि हमने इसको डायरेक्टली वाईफाई से कनेक्ट किया हुआ है, इसे हम वाईफाई से ही चलाते हैं। आप ऐप्स कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, जो इसका रिस्पॉन्स है बहुत ही अच्छा है, रियल में अच्छा है। इसको बेचने के लिए नहीं कह रहा, ना मैंने बनाई है, ना मेरी कंपनी है, ना मेरा शेयर है उसमें, लेकिन मैं इसका रियल रिव्यू आपको दे रहा हूँ कि इसका जो रिस्पॉन्स है ना वो बहुत अच्छा है। ये देखो, इसका ये रिमोट है, ये आप देख सकते हो, आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ छोटा सा। इस पे ऊपर ऑन ऑफ का बटन है, फिर बीच में ये कुछ बटन्स आप देख रहे हो डायरेक्ट ऐप के हैं, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब, गूगल, स्टार। यहाँ पे सिंपल छोटा सा बटन है, ज़्यादा कुछ है नहीं। और जो इस टीवी की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी है। आप डायरेक्टली यहाँ से जाके अपने डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हो। आपका जो रिमोट है वो भी आपके टीवी से कनेक्ट हो जाता है, और उसमें आपको वॉइस का ऑप्शन भी है कि आप वॉइस कमांड दे सकते हो अपने टीवी को कुछ भी ओपन करने के लिए। तो दोस्तों इसमें गूगल का गूगल वॉइस डला हुआ है, ओके गूगल करके, जिसको आप ऑन करते हो, लॉन्च करते हो, तो वो इसमें कनेक्टेड है ऑलरेडी, वो चलता है इसमें बहुत बढ़िया। और ये देखिए आप परफॉर्मेंस आप देख सकते हो डायरेक्टली, कुछ टाइप करने में या कुछ कनेक्ट करने में। यहाँ पे आप जाओगे रिमोट डिवाइसेस में, यहाँ पे आप जाके अपने ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हो। ये हमने ऑलरेडी एक कनेक्ट किया हुआ है, अगर आपने कनेक्ट किया हुआ है तो आपको डायरेक्टली ऑन करने के बाद ऐड एक्सेसरी पे जाना है, वो हम आपको पहले बता चुके हैं दूसरी वीडियो में, वो आप नीचे जाके देख सकते हो डिस्क्रिप्शन में। दूसरा, इसमें हम बहुत सारी ऐप्स एक साथ चला रहे हैं। अभी आपको टोटल ऐप दिखा देता हूँ इसमें कितनी इंस्टॉल्ड है। ये देखो ऐप सेक्शन में गए, अब आप यहाँ पे देखो कि कितनी ये एंटरटेनमेंट वाली ऐप इंस्टॉल्ड है इसमें, ठीक है। छोटा सा टीवी है, लेकिन इसमें ऐप्स हमने बहुत सारी इंस्टॉल करी हुई हैं और चला रखी हैं बहुत सारी वीडियोस, धड़ल्ले से चलते हैं, सबके सब्सक्रिप्शन लिए हुए हैं। ये आपको एक भी नहीं बताने वाले हम, क्योंकि इसके पैसे दिए हुए हैं हमने। Sony Liv, A L T Balaji, Netflix सबसे महंगा है, वो सबसे ऊपर है। डिज्नी हॉटस्टार ये भी महंगा है, Amazon Prime, YouTube, so everything has been subscribed and used thoroughly and properly. और इसका रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है इस टीवी का, इसमें कमी कुछ नहीं है मेरे हिसाब से तो कहने को, बहुत बढ़िया टीवी है।
ठीक है, दूसरा मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको इसको सही रखना है ना तो इसमें ये जो पावर का बटन है, जब भी आप किसी भी स्मार्ट टीवी को बंद करते हो तो उसको खाली पावर का बटन से बंद नहीं करना है, उसको पावर के बटन को ना लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो यहाँ पे देखे, देखेंगे आपकी ऑप्शन आ जाएगा आपके पास। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखते हैं, एक पावर ऑफ का और एक रीस्टार्ट का। तो रीस्टार्ट करना है तो प्रॉपरली रीस्टार्ट करिए, और अगर बंद करना है, यूज़ नहीं करना तो यहाँ से पावर ऑफ करिए, नहीं तो आपका टीवी जो है ना वैसे ऑफ नहीं होता, वो आप उसको ये समझ लो बस डायरेक्टली पावर निकाल देते हो। तो उससे आपके जो ओएस डला हुआ है इसमें एंड्रॉयड, उसमें दिक्कत, उसके करप्ट होने के, क्रैश होने के चांसेस बढ़ जाते हैं थोड़े से, जो कि आपके टीवी के लिए बढ़िया नहीं है अगर आपने दाम खर्चे हैं तो। क्योंकि ये टीवी हमको पड़ा था पैंतीस हज़ार रुपये का, तो हम भैया थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा रखते हैं, ठीक है। तो पावर ऑफ ही करना है हमेशा, इसको ऊपर ले जाओ रिमोट से, ये देखो ऊपर ले जाओ और पावर ऑफ कर दो, तो ये पावर ऑफ हो जाएगी इसकी, बहुत जल्दी हो जाती है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी, और नहीं आई है तो कोई बात नहीं, लाइक कर दो वीडियो को, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। धन्यवाद।